तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का दिल खोल के स्वागत है मेरे ब्लॉग चैनल पे। और दोस्तों आज बहुत ही खुशी की बात है कि आप सबका पेमेंट मेरे हाथ में आ गया। रुकिए दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, देखिए। <laughs> और दोस्तों कुछ रीजन होता है, मतलब कि पेमेंट कितना आया वो नहीं बताने का, तो अगर नहीं बता पा रहा हूं तो इसके लिए हाथ जोड़ के माफी मांगता हूं। और दोस्तों ये पेमेंट आप लोग का ही है, क्योंकि आप लोगों ने ही अपना बहुत कीमती समय देकर मेरे वीडियोज को व्यू किया, मेरे वीडियोज को लाइक किया, मेरे वीडियोज पर कमेंट किया और मेरे वीडियो को शेयर किया। तो आप सबका ही पेमेंट हुआ ना दोस्तों। तो इसके लिए आप सबको तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों, लाख लाख शुक्रिया दोस्तों, लव you दोस्तों। और दोस्तों आप सबके पेमेंट को मैं किस किस जगह खर्च कर रहा हूं वो मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूं। और ऐसा कोई जगह खर्च नहीं करूंगा जिसे देखकर आप खुश नहीं होंगे, मैं उसी जगह खर्च करूंगा जिसे देखकर आपको खुशी होगी। दोस्तों अपनी पहली पेमेंट से मैं अपने दादी के लिए क्या-क्या लाया हूं, पहले मैं अपनी दादी के लिए मतलब कि पहले मैं अपनी दादी के बारे में बता देता हूं आपको। ये दादी मुझे बहुत आशीर्वाद देती है और मेरी दादी को पैरालाइसिस हो गया था लगभग दो तीन साल पहले, नहीं गए दो तीन साल पहले पैरालाइसिस हो गया था। तो उस टाइम से मतलब हालत सुधर हालात सुधरा, लेकिन फिर भी बीमार रहती है हमेशा हमेशा बीपी का दवा रोज खाते रहती है और दर्द का भी दवा खाते रहती है। तो इसके सेहत अच्छा रखने के लिए मैंने देखिए दादी के लिए क्या क्या लाया है दोस्तों, आप सबको दिखाता हूँ। तो दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप सब इसी तरह से इस भाई पर अपना प्यार, आशीर्वाद और सपोर्ट देते रहिए, ताकि मैं अपने दादी को हर महीने अपने पेमेंट में से इतना चीज ला के देता रहूं, ताकि इनका स्वास्थ्य अच्छा रहे। देखिए आपको दिखाते हैं क्या क्या लाए हैं। जो कैमरा वाले भैया थोड़ा सा दिखाइएगा जूम करके। देखिए दोस्तों इसमें खजूर है और क्वालिटी अच्छा है, क्योंकि दुकानदार वाले से मैंने बोला कि जो अच्छा रहेगा वही दीजिएगा। यहाँ दिखाइए कैमरा वाले भैया, खजूर दिखा ना जी। तो इसमें खजूर है दोस्तों, पकड़िए। और इसमें बादाम है। इतना लगभग एक महीना चल जाएगा, मतलब इस तरह से मैंने लिया है कि एक महीना तो पक्का चल जाएगा, मतलब थोड़ा थोड़ा खाएगी रोज। और दिखाते हैं आपको, इधर देखिए दोस्तों काजू है। और दिखाते हैं आपको इसमें क्या है जी। अच्छा हाँ, छुहाड़ा होगा शायद। तो सब आपका खेल है दोस्तों, आप सपोर्ट किए उसके वजह से ये सब हो पाया। देखिए छुहाड़ा है। और आपको दिखाते हैं एक चीज और होगा शायद, पकड़ ले जी हम मामा एक चीज, हाँ हाँ किशमिश। यानी तू ध्यान देते रही हो तुम। <laughs> ये ऊपर देख रहा है, ऊपर से कोई देख रहे हैं, दिखाई तो एक बार कैमरा ऊपर।
<laughs> मेरे घर के बच्चे ही हैं, तो कैमरा वाले भैया भी ऊपर देखने लगते हैं, फिर फोकस गड़बड़ा जाएगा ना कैमरा वाले भैया। इधर दिखाइए, इसमें किशमिश है। तो मैं इस हिसाब से खरीदा हूँ कि लगभग एक महीना तो आराम से चल जाएगा। तो इतना खाइए एकदम टाइम टाइम से, रोज सवेरे एकदम मुंह धो के तुरंत खा लिया, ठीक नहीं गे? सुनो ही कुछ गे।
पैसा नहीं पैसा वैसा फंसे ना, दो पैसा रोजगार करता
<laughs> दो पैसा होता है, समझ नहीं? तू इतना पहले खो महीने महीने एकदम बढ़िया से तू रह, समझ गए नहीं? इतना ये रख दिया अपन पेटी में रख लिया, न तो बाल बुतरू कखने गायब कर दे तो तोरा पता नहीं चलता। अच्छा ना कहते रहिए। तो दोस्तों अपनी पेमेंट में से मैं इतना अपनी दादी के लिए लाया हूँ, लगभग एक महीने का खुराक है। तो आप सबसे हाथ जोड़ के मेरा रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप सब इस भाई को ऐसे ही अपना प्यार, आशीर्वाद और सपोर्ट देते रहिएगा, ताकि मैं हर महीने अपनी पेमेंट में से दादी के लिए इतना ला के देता रहूं, ताकि इनका स्वास्थ्य अच्छा रहे। मुझे डर लगते रहता है क्योंकि बीपी का दवा अगर छोड़ देगी ये तो पता नहीं कब ऊपर चल जाएगी, तो इसीलिए थोड़ा सा लगता है कि अपने मतलब कि दादी का स्वास्थ्य का ख्याल रखूं। और दोस्तों आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आपके घर में भी अगर कोई बुजुर्ग लोग हैं, दादा हैं या दादी हैं, तो उनका ख्याल रखा कीजिए दोस्तों, क्योंकि बुढ़ापे में सहारा, बुढ़ापे मतलब कि बुढ़ापे में बुजुर्गों का सहारा कोई नहीं होता है। बस एक सहारा लाठी होता है और दूसरा पोता पोती, क्योंकि इनके बेटे और पतोहू जो होंगे वो सब तो अपने कामों में बिजी रहते हैं, लेकिन पोते और पोतियों को थोड़ा सा ये टाइम मिलता है कि अपने दादा और दादी का ख्याल रख सके। तो मैं अपनी जिम्मेदारी निभा रहा हूँ दोस्तों, इसमें आपका सहयोग बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आप लोग अपना प्यार, आशीर्वाद, सपोर्ट देते रहिएगा भाई को, ताकि मैं अपने दादी को हर पेमेंट में से इतना चीज़ ला के देता रहूं और मेरी दादी स्वस्थ रहे। और दूसरा बात ये है दोस्तों, बैठ के ही बता देता हूँ। और दूसरा बात ये है दोस्तों कि मेरी, हाँ हाँ, हम पहले अपनी फैमिली के बारे में बता देते हैं। मेरे पापा हैं, मेरी मम्मी है और मेरे पापा छः भाई हैं, तो उनमें से मेरे पापा सबसे बड़े हैं। तो मेरे पापा के मतलब मेरी दो बहन थी, तो दोनों की शादी ब्याह हो गई। और दूसरी बहन की जब शादी हुई तब उसमें बहुत ज़्यादा कर्ज हो गया। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप सबके इस पेमेंट से जिन जिनसे मतलब जिन जिन से मैंने मतलब कर्जा लिया है उन उन उनको मतलब जिनसे भी मैंने कर्जा लिया है उनको मैं दे दे दूं, ताकि पापा के ऊपर जो भी बोझ है कर्ज का थोड़ा सा हल्का हो। पहले मतलब कि मेरा पहला एम थोड़ा सा लड़खड़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा खुशी आप लोगों के बदौलत मिली है हमको। तो मतलब कर्जा सटाने के चक्कर में हूँ, अगर कर्ज दे देता हूँ तो किसी टाइम अगर फिर भी मतलब किसी टाइम फिर से अगर हमको पैसे की ज़रूरत होती है तो कर्जा जिस जिसका मतलब कर्जा सटा दूंगा उनसे मांग सकता हूँ। अगर कर्जा नहीं सटाता हूँ और फिर मुझे ज़रूरत होती है तो कर्ज मांगने में बहुत ज़्यादा मतलब शर्म लगेगा। तो दूसरा एम ये है कि सबका कर्जा ख़त्म कर दूँ। और तीसरा एम है जो कि सबसे मुख्य बातें हैं कि गरीबों एवं असहाय की सेवा करना। तो दोस्तों, आज से मैं वादा करता हूं कि मेरे सामने जो भी गरीब एवं जो भी गरीब और असहाय लोग रहेंगे, मैं उनका मदद जरूर करूंगा। आपसे वादा कर रहा हूं तो मैं झूठ नहीं वादा कर सकता हूं, क्योंकि आप सब मेरे भगवान के रूप हैं दोस्तों, यानी भगवान ही हैं। क्योंकि आप सब हो तो मैं हूं, आप सबके बिना मैं कुछ नहीं। तो आज मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि गरीब एवं असहाय लोगों की जिस तरीके से मुझे मदद करना पड़ेगा मैं करूंगा। वैसे तो मैं जब भी मतलब गरीब एवं असहाय लोगों की मदद करने की बारी आती थी तो जब शरीर से मदद करने की बारी आती थी तब मैं कर देता था, लेकिन जब पैसे की बात आ जाती थी तब मैं पीछे हट जाता था। लेकिन मैंने आप लोगों से वादा किया था कि आप लोग ऐसे ही अपना प्यार आशीर्वाद सपोर्ट देते रहिएगा, तो मुझे किसी गरीब एवं असहाय लोगों की मदद करने की बारी आए, चाहे पैसे से आए या फिर शरीर से आए, मैं करूंगा। तो आज से मैं मैंने मतलब आप लोगों से ये भी वादा कर लिया कि गरीब एवं असहाय लोग मेरे सामने रहेंगे तो उसे पैसे से मदद करना पड़े या शरीर से, मैं करूंगा। तो अंत में यही कहूंगा दोस्तों कि आप सबके बिना मैं कुछ नहीं। आप सबका लाख लाख शुक्रिया दोस्तों, लव you. और हाँ दोस्तों, मुझसे कुछ भी गलती हो गई हो तो कान पकड़ के माफ़ी मांगता हूँ। अपना भाई समझकर, अपने परिवार का सदस्य समझकर मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और आपके मन में क्या है, आप भी अपने मन की बात, ए बउआ चुप, आप भी अपने मन की बातों को कमेंट में लिखिए और मुझसे जितना हो सकेगा मैं भी आपकी मदद करूंगा। जी हाँ दोस्तों, आप भी अपनी मन की बातों को कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। एक बार फिर से आपको लाख लाख शुक्रिया दोस्तों, लव you दोस्तों।